नमस्कार दोस्तों सर्प मित्र टीम रायगढ़ से मैं विनीतेश तिवारी मेरे साथ में रोके लोकेश मालाकार आ, साथ में प्रभात नामदेव रितेश गोरख नीरज साव भूपेंद्र कसेर जयनारायण कर्रा और कैमरे के पीछे में हैं सज्जन साहू। दोस्तों कुछ दो दिनों से हमारे पास में सांपों के काटने की जानकारी आ रही है। तो लोग काफ़ी डर जाते हैं सांपों के काटने के बाद में। बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। एक मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। ये 10 एम एल बीस एम एल का जो एक इंजेक्शन होता है, उसके सामने के हिस्से को प्लेन काट लेना है। ये बिल्कुल प्लेन काटा हुआ है। और इसको काटने के बाद में इस हिस्से को बाहर निकाल के अपोजिट इसको इस साइड से इसको अपने को लगाना है। और जिस जगह पे बाइट हुआ है, जैसे देख लीजिए यहाँ लगभग जैसे बाइट हुआ है ऐसा दिख रहा है तो बाइट जहाँ हुआ होता है वहाँ पर इंजेक्शन को इस तरीके से लगा के वैक्यूम बना के इससे जहर को खींचा जा सकता है। जो पुराने पिक्चरों में हम देखते थे कि मुंह से जहर को निकाला जा रहा है या खींचा जा रहा है, उसकी ज़रूरत नहीं है। एक सिरिंज लेके खाली उसको लगाइए जिस जगह पे बाइट हुआ है और तीन से चार बार वहाँ से ब्लड खींच लीजिए। ये वैक्यूम बन जाता है जिसकी वजह से जो जहर है वो खून के साथ साथ बाहर भी आ जाता है। देखिए काफ़ी वैक्यूम की वजह से इसमें जगह काफ़ी वो हो चुका है। तो इससे बचने के चांस 80 परसेंट ज़्यादा हो जाते हैं। तमनार में भी कुछ दिन पहले एक जिनके साथ में बाइट हुआ था, आ, इंडियन कोबरा ने बाइट किया था, वहाँ उन्होंने यही तरीका उपयोग में लाया और उसकी वजह से सामने वाले की जान भी बच गई और एंटी वेनम सिर्फ एक उसको लगा, उसके अलावा नहीं तो इसमें आठ दस एंटी वेनम लग जाते हैं, कई बार बीस एंटी वेनम भी लग जाते हैं, तो वो एंटी वेनम उसको बहुत कम लगा। तो ये इस तरीके से किसी की भी जान आसानी से बचाई जा सकती है, बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, चाहे रसल वाइपर हो, चाहे करैत हो, चाहे अहिराज बैंडेड करैत हो या नाग हो, किसी भी सांप के काटने से इसका प्रयोग किया जा सकता है। और उसके बाद में जो गमछे होते हैं या कोई कपड़ा होता है उसको गीला करके ऊपर से नीचे की ओर बांध देना है। इसके बाद इंसान आसानी से बच सकता है। सीधे हॉस्पिटल जाना है, किसी झाड़ फूक और किसी दुनिया भर की दवाई के चक्कर में नहीं पड़ना है। हॉस्पिटल जाने से जान आसानी से बचाई जा सकती है। तो कृपया हमारी इस वीडियो को भी शेयर करें, लोगों को भी जानकारी दें कि इस तरीके से भी जान बचाई जा सकती है स्नेक बाइट होने पे। Thank you.